Hey everyone, welcome back to my channel how to walk with beauty tips, this is Fatima आज मैं आपके साथ में बहुत important video share करने वाली हूँ आज मैं आपके साथ में ऐसा hair mask share करने वाली हूँ जो नहीं आपके बालों को soft बनाएगा, बलकि आपके बालों को manageable बनाएगा और extra smoothness देगा, shine देगा तो चलिए बर्षथे video की ओर सबसे पहले हमें चाहिए होगा टू टेबल स्पून अफ कर्ड यानकी दही इसमें हम एड करेंगे बनाना आप एक मीडियम साइस का बनाना ले सकते हो इसे इसका जो चिलका है उसे उतार लीजिए और एक मिक्सर ग्राइंडर में आप बनाना और कर्ड को इस तरह से काट इस तरह से हमारा पेश जो है वह वह एड करूंगी स्वीट आलमंड ओयल चार से पांच ड्रॉप्स स्वीट आलमंड ओयल के मैं इसमें आड करूंगी और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लोंगी यह तीनों इंग्रीडियन्स एक सुपर फूड है हमारे बालों के लिए आप आप देखेंगे फर्स्ट यूज में आपके बाल जो है वह एक्स्ट्रा शाइन देंगे तो चलिए इसको अप्लाइ करते हैं हम इस तरह से डैम बालों पर या तो सुके बालों पर इस तरह से अप्लाइ करते जाए रूट से लेकर टिप तक हर एक बाल को अच्छी तरह से चाहिए इस तरह से अप्लाइ कर लिए हूँ इस तरह से आप इसको अप्लाइ कीजिए हम सब जानते हैं एलमड ऑल हमारे बालों के लिए कितना बेनिफिशल है इसमें जो एसेंशल फैर्टी ऐसे होता है यह हमारे बालों को एक्स्ट्रा मॉस्ट्राइज प्रोवाइड करत 15 मिनिट तक इसी तरह से छोड़ दीजिए 15 मिनिट होने के बाद में आप नॉर्मल वाटर से इसे अच्छी तरह से रेंज कर लेना इसको रेंज करते वक्त आप इस बात का ध्यान रखिएगा तकि हमारे बालों में कोई भी पार्टिकल ना बचे इसको रणिंग वाटर में अच्छी तरह से आप रेंज कर लेते जाए हम सब जानते हैं बनाना और कर्ड कितना बैनिफीशल है हमारे बालों के लिए बनाना में जो विटमिन्स और मिन्वल पाई जाते हैं वो हमारे बालों को एक्स्ट्रा शाइन और सॉफ बनाने में मदद करता है कर्ड में जो आप फर्स्टी यूज में इस मास्क का जो रिजल्ट है बहुत ही अच्छा हेगा मैंने इसको ट्राइ किया है और मैं आपको बता सकती हूं यह मास्क एक मैजिकल मास्क है आप इसे सब कुछ रेंज होने के बाद में शैंपू होने के बाद में आप इसे टावल ट्राइ कर आप इसका रिवीव मुझे कमें सेक्षिन में जरूर बताना तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बाई